नहीं, लेकिन चाइल्ड मैरिज वाला मैंने इसलिए इशू ब्रिंग अप किया है scene because it must have been very challenging also.
हम्म, हम्म। खौफ खौफ सर खौफ ज़दा था मैं।
आजकल के सेंसरशिप के दौर में
आपको आ, आप आपको मैं एक बात बताऊं, आ, शायद कोई ये बात आपको अजीब सी लगेगी। एक राइटर जब लिख रहा होता है, उस राइटर की बात कर रहा हूं जो खून से लिख रहा होता है। बहुत से ऐसे हमारे बड़े अच्छे अच्छे राइटर्स हैं जो दिल से लिख रहा होता है, जो अपनी कहानी के अंदर डूबा होता है, जो अपनी कहानी को जिंदगी समझ रहा होता है, आसान लफ्जों में अगर कहूँ तो
हम्म, हम्म,
वो अपने किरदार अपने किरदारों के साथ जी रहा मर रहा होता है। जब वो कैदी का कैद खाने में दम तोड़ा उसने, मैं दो दिन वक्फे वक्फे से अकेले रोता रहा। अरे यार ये क्या हो गया। उसी तरह मासूमा भी मैं हूं ना, मासूमा पे भी तो मैं था। मासूमा पे क्या गुजरती थी, मैं लरस जाता था। फिर मुझे उसके अंदर से मैसेज भी देना था, मुझे ये बताना भी था कि निकाह भी हुआ है, रुखसती भी हुई है, लेकिन मैं वो लेके गए और मुझे उनको उनको उस, उन दोनों का फासला भी एक दिखाना था।
आप घर तक लेके कमरे तक लेके गए हैं।
It was very tough, बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल है। और राइटिंग एक बहुत मुश्किल काम है।
राइटिंग इंडीड एक मुश्किल काम है। ये जो आपने गुड्डी का किरदार लिखा, बड़ा अनोखा किरदार है, बहुत मजे का भी है, लेकिन बड़ा ट्विस्टेड है।
हाँ, हाँ, हम्म,
अब जिस मोड़ पे हम हैं, Guddi is very obviously in love with Adam.
हम्म, Hmm,
Adam को गुड्डी से प्यार हुआ है नहीं हुआ ये हमें नहीं पता, लेकिन इस किस्त में उसने अपनी माँ को सारी बात सच सच बता दी है और ये कह दिया है कि प्यार है नहीं, ये बात उसने एड्रेस नहीं की, उसने कहा इज्जत मैं जरूर करता हूँ गुड्डी की।
हम्म, इज्जत मैं जरूर करने लगा।
सवाल ये पैदा होता है कि क्यों? गुड्डी की बैक स्टोरी हमें भी पता है, आदम को भी पता है।
हाँ,
वो एक कौन वुमन है, उसने अपने मुंह से इतराफ किया है कि उसने अपने जो हमसाए हैं उनका घर जला दिया था, सिर्फ इसलिए कि उसके हमसाए ने उसको चीनी नहीं दी थी या नमक नहीं, आटा नहीं दिया था, और बहन उसकी भूखी थी।
हम्म, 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 हम्म,
तो गुड्डी की जो जलाया था ना, ये आग लगाई, नहीं नहीं सर आग लगाई,
घर जला दिया था? नहीं नहीं जला नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं कहता। नहीं कागज सर मैंने लिखा Drama वो, वो आ, उसने कहा जाली कागजात बना के कोई उसने ऐसे हाँ कुछ ऐसा किया।
बेच दिया था, सॉरी चले हाँ you right, बेच दिया, चले वो भी कोई बेघर तो कर दिया ना अपने हमसाए।
हाँ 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 हाँ
तो आ, और फिर जो उसने रोशनी के साथ किया, एक तरह से अगर देखा जाए तो इनडायरेक्टली जितना एक ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस से रोशनी गुजरी है, गुड्डी अगर उसको वहां से भगाने को उकसाती ना तो शायद रोशनी जहां पे पहुंच गई थी वहां पे भी ना पहुंचती।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये जो इसके, मैं ये नहीं आउटराइट नेगेटिव तो नहीं बोलूंगा, लेकिन जो ग्रे शेड्स हैं गुड्डी के अंदर,
नहीं, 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 मैं आपको बड़े मुझे बड़ा बड़ा अच्छा, आपका बहुत शुक्रिया आपने ये सवाल मुझसे किया। शायद इस बात से भी कोई मैसेज पहुंच जाए अ, अ, हमारे देखने वालों को। एक बात का हिसाब लगा रहा हूं मैं आजकल।
अल्लाह के जो बंदे हैं ना, सिवाय अल्लाह के और कोई माफ करने की पोजीशन में नहीं नजर आ रहा आजकल मुझे।
हम्म। आप समझते हैं गुड्डी ने इतना बड़ा कोई गुनाह?
नहीं नहीं, मैंने भी बात शुरू की है, मैंने
अच्छा अच्छा ठीक।
बात शुरू की है, माफी नहीं मिल सकती। एक इतना बड़ा अलमिया है जिसमें मैं भी शामिल हूं। अभी मेरा कोई दोस्त है ना, या मेरा कोई दोस्त है, वो गाड़ी लेके जा रहा होगा, उसको बड़ा जरूरी काम होगा। मैं बड़ी आसान मिसालें दे रहा हूं आज बच्चों वाली। उसे कोई नहीं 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 नहीं, मैं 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 बच्चा हूं, मैं बच्चा हूं ना।
मैं आपको इतना बेवकूफ लगता हूँ कि आपको <laughs> क्या आपको मुझे बच्चों वाली
अरे नहीं, आप आप बहुत समझदार हैं और मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं, मैं आपसे बहुत, मेरा बड़ा प्यार है आपसे, और आप मेरे दोस्त हैं, आप मेरे भाई हैं, लेकिन मैं सच कह रहा हूँ।
मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर, हाँ मजाक।
तो इधर से वो निकलेगा ना बाहर, तो उसको कहा यार ना जाए, ट्रैफिक बहुत है, देखी तेरा कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। हमने सिर्फ इतना कहा है, और अगर अब खुदा ना खास्ता उसका एक्सीडेंट हो गया, उसकी टांग टूट गई, वो अपाहिज हो गया, तो हम सबसे पहले तो यही बात कहेंगे, मना किया था ना तुझे। उसका सारा दर्द सिर्फ इस बात में घुल मिल जाएगा कि हमने तो मना किया था इसे, समझाया था ना तुझे।
हम्म।
अरे वो नहीं समझा उस वक्त, गलती हो गई उससे। अब उससे जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो वो बर्दाश्त करता रहे, उसके दर्द की, उसकी तकलीफ की, उसके उसके अजाब की वैल्यू खत्म कर देते हैं हम। ये गलती तो इसकी थी। अरे यार गलती का पुतला है इंसान, अगर उससे गलती हो गई है, आ, वो क्या वो क्या वो कोई डायलॉग था इसी का Mushk का कि कोई इंसान अगर अपने आ, अपनी गलतियों का अजाला भुगत रहा हो भुगत रहा हो तो उस दौरान उसकी गलतियों का एहसास दिलाना वो भी बार बार बड़ा तल्ख होता है। गुड्डी ने क्या कहा पिछले एपिसोड में? आपका बहुत शुक्रिया, मैंने वो रिव्यू देखा है। हसन, आप बहुत समझदारी की बातें करते हैं। कभी कभी मुझे ऐसा भी लगता है कि आ, जब सवाल कोई उठता है किसी बात पे तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं जवाब दे रहा हूँ, मैं राइटर हूँ, मैं जवाब दे रहा हूँ। आपने कुछ ऐसी भी बातें करते हैं आप, जो आपने बात उठाई थी कि जब उसने कहा कि जब से मैंने अपने लहजे की कड़वाहट कम की है, ऐसे लगता है कि अल्लाह मेरी दुआएं यूं करके सुनने लगा है,
खत्म होने से पहले पूरी कबूल हो जाती है।
हो जाती है सर। फेथ नहीं, मैं फेथ फेथ नहीं, अल्लाह, अल्लाह सर, ये अल्लाह ताला, अल्लाह ताला तो है ही माफ करने वाले, पर कहानी में यकीनन जो उसने डैमेजेस किए हैं, अगर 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 कहानी उस तरफ जानी है
अल्लाह ने माफ कर दिया उसे। तो भरपाई होगी।
भरपाई कोई ना कोई तो करेगा।
आदम को गुड्डी से प्यार हो गया या नहीं?
सर आदम ने पहली दफा किसी की आंखों में प्यार देखा है अपने लिए, क्योंकि पहले तो उसने देखी ही वो दो आंखें जहां से वो प्यार देखना चाहता था, वो तो खाली थी। महक की आंखों महक महक की आंखों में तो उसके लिए कुछ था नहीं। एक इज्जत थी, एक बचपन का ताल्लुक था, इकट्ठे पढ़े, इकट्ठे खेले, शादियां इकट्ठे अटेंड की, ये सब कुछ हुआ।
हम्म।
उसने पहली दफा वो आंखें देखी हैं जिसकी आंखों में उसे वो एहसास नजर आ रहा है जो उसका किसी के लिए था। तो उसने कहा कि मैं इज्जत करने लगा हूँ। इज्जत किस बात के लिए? शायद एज ए राइटर मैं कमज़ोर दिल इंसान हूँ, तो मैंने जब गुड्डी की माँ को गुड्डी के साथ ये बर्ताव करते हुए देखा कि वो उसे घर से निकाल रही है कि जा चली जा, और वो कह रही है कि मैंने आपके लिए सब कुछ किया, तो मेरे मेरे दिल में शायद गुड्डी के लिए हल्का सा सॉफ्ट कॉर्नर आया। लेकिन क्योंकि नुकसान की भरपाई होगी तो कुछ होगा, क्या हो सकता है ना हो।
हम्म।
तो अल्लाह ताला की ना मतलब जो इन्फिनिटी है एक खसूसियात की, जिसकी जो तो आप गिन ही नहीं सकते, उसमें से एक माफ़ करने की भी है। तो मैंने सोचा कि देखते हैं कि क्या कोई बुरा इंसान, क्या बुरा इंसान बुराई कर ले तो वो बुरा है, नहीं है माफी उसके लिए, क्यों नहीं है?
कुछ कुछ ऐसे जराइम या गुनाह होते हैं जिनकी माफ़ी मुमकिन नहीं होती।
नहीं, मुमकिन नहीं होती माफी।
मुझे नहीं लगता कि गुड्डी ने ऐसी कोई लाइन क्रॉस की, मुझे पर्सनली मुझे पर
ऐसी कोई लाइन लाइन क्रॉस की है, अगर घर अगर घर उसने किसी का बेचा है तो
आप जाके उसको घर दे भी सकती है वापस।
दे भी सकती है, कोई दे दे या ना, कुछ कुछ हो, मुझे मुझे नहीं लगता कहानी उस तरफ जाएगी जिधर आप लेके जा रहे हैं। हाँ, लेकिन मैं अगर जिधर आप लेके जा रहे हैं <laughs> हाँ तो भरपाई होनी चाहिए, भरपा
अच्छा, नहीं जाए, चलो जिधर कहानी जा रही है वो ये है कि महक ने उसको ये कहा है कि मेरे बच्चे को अपना नाम दे दो, और ये वो औरत है जिसकी दो आंखों में उसने हमेशा प्यार ढूंढने की कोशिश की है।
हाँ, लेकिन मैं महक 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 को भी ना, मैं एज ए राइटर मैं सेल्फिश नहीं कहता, क्योंकि मैंने ना रुहाम को गोद में उठा के देखा हुआ है। जब आपकी नजर अपनी औलाद पे होती है ना, तो आप नजर उठा के किसी और को देख भी रहे हैं, बात भी कर रहे हो, नजर आपकी औलाद की तरफ ही रहती है।
नहीं, लेकिन अब ये कहानी आगे अब ये बनेगी कि आदम किसको चूज करेगा, महक।
नहीं, मैं आपको स्क्रिप्ट दे देता हूँ, आप कल इंटरव्यू पे चला दें, एक एक सफा करके ना, साथ साथ इंटरव्यू <laughs> ये आप देख लीजिएगा अगले हफ्ते क्या होता है।
कोई आप इंडिकेशन नहीं देना पसंद करेंगे कि किस तरफ जाए।
क्यों सर, मैंने ढाई साल बड़े,
ओ भाई, आपके व्यूअर्स आपसे एक्सपेक्ट करते हैं।
आई लव my viewers, मेरे व्यूअर्स को मुझसे प्यार है और वो मेरी अगली चार पांच किस्तें देखेंगे।
एक सवाल बताएं का जवाब, एक सवाल ना बताएं, एक सवाल का जवाब बताएं जो मुझे बड़ा बात करता है। ये जो ताया जी को आपने अब वापस अपने पैरों पर ला के खड़ा कर दिया है, बहुत अच्छी बात है, देखिए अच्छी बातें तो कह दी ना रिव्यू में।
Mushk में कोई अच्छी बात नहीं हुई, वो तो आपने सिर्फ इतनी सी की है, आधा घंटा हो गया, मैनू पसीने आ गए ने, मेरी चाह का कप मुक गया।
ओ भाई अच्छी बातें तो रिव्यू में कर दी है ना।
अच्छा ठीक है, ठीक है, आ, जरूर करें, मैं मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ।
अब आप काबू आए हैं तो फिर हमने आपसे वो बातें करनी जिनके जवाब हम तलाश करें। और आपने कहा कि वो तो एज अ राइटर पर्सपेक्टिव मैं खुद ही बता देता हूँ जो जो मसले होते हैं, जो मुझे चीजें समझ नहीं आती मैंने आपसे वही पूछनी है ना।
हाँ ठीक, हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ लेकिन आप आप, आ, मुझे खुशी है इस बात की हसन भाई कि आ, मैंने जितने भी रिव्यूज देखे हैं, आठ नौ तो देखे या दस तो देखे ही होंगे, ज्यादा भी हो सकते हैं। कोई अगर गलती से कभी बिजी में होकर रह गया हो वो अभी देख लूंगा, क्योंकि छोड़ता तो नहीं हूँ मैं आपका रिव्यू।
तो बहुत से जवाब ऐस, आपने ऐसे दिए हैं जो राइटर्स पर्सपेक्टिव था।
था, ठीक है।
95%। मैं अब ये बड़ा ये कॉम्प्लीमेंट है, इसको प्लीज ये ऊपर वाली जिप खोल के रख ले।
एक
<laughs>
आपका शुक्रिया इस कॉम्प्लीमेंट का।
अरे आपका शुक्रिया सर कि आप समझे उस बात को सर।
एक जो मुझे नहीं समझ आई फिर समझाएं, ये ताया जो अब वापस अपने पैरों पे खड़े हो गए हैं, ताया और दादा की हमने कभी कोई इंटरेक्शन नहीं देखी अभी तक Mushk के अंदर।
हाँ, हाँ। नहीं देखी ना, जो मैं कह रहा हूं ना कि कुछ सीन्स नहीं हुए
हाँ,
सर, अब सब कुछ ना खुलवाएं मुझे, मेरा दिल जख्मी है।
और ये एकदम उठ के ये चले गए हैं ना, कोई कोई मिले हैं, रोशनी अपने बाप से नहीं मिली है, कोई रोशनी की बहन है, कोई नहीं, कुछ इंटरेक्शन है।
आ, कुछ सीन्स नहीं करने, वो एक मेरे देखें आपका म-, देखें मैं आपको बताता हूँ एक मसला, Mushk का एक छोटा सा प्रॉब्लम है,
हाँ
आदत से हटके है ये। एक किस्त में जवाब नहीं देता मैं।
अच्छा, तुसी पंजवीं किस्त जवाब देना?
जब आप सवाल नहीं, अगले, अगले में इ-, इतना कितनी दफा हुआ है आपके साथ शुरू में कि जब आपने कहा कि ये क्यों नहीं और अगली किस्त में हो गया, और आपने कहा फिर आप रिव्यू में हल्का सा आपने कहा कि हाँ वो तो हो गया है।